मैंने कहा भैया इस झूले में झूल के मुझे वीडियो बनाने दो, तो इन्होंने मुझे उतार दिया नीचे।
और मतलब पैसे दे के यहाँ पर आप अपनी ऐसी तैसी करवा के गला फाड़ो।
ये सब खर्चे करके खुद को दुख पहुंचाने के चौंचले हैं। जो
जो ज़्यादा वैरायटी और क्वालिटी भी अच्छी है, वैसे तो यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा। और बस स्टैंड, सरकारी बस स्टैंड के पास है ना वहाँ पर, तो इनके पास केक की इतनी वैरायटी थी, तो मैं एक छोटी सी साइज पूरी तरह छू मंतर हो चुकी है। और यहाँ पर हमने नीचे रिटर्न गिफ्ट भी दिए हैं जो कि मैंने प्री प्लानिंग कर रखी थी। Everyone welcome back to my another vlog. तो चलिए आज आपको खाली मेले में ले चलती हूँ, मतलब खाली कैसे, लोग नहीं है, सामान और मेला वैसा का वैसा है।
एक वो भाई साहब वहाँ चढ़े हैं, पता नहीं क्यों। अभी झूलों वूलों की हो रही है सफाई। ये बच्चे जिद कर रहे हैं, वो सामने खड़े बच्चे कि हमें झुलाओ, ट्रेन में चलाओ, लेकिन यहाँ पर इनकी टिकट बंद है। मैंने कहा भैया इस झूले में झूल के मुझे वीडियो बनाने दो, तो इन्होंने मुझे उतार दिया नीचे। पूछना आया बारह बजे चालू हुई। देखो भाई, देखो ये एरोप्लेन है तो अपनी इज्जत बनाए हुए हैं, आसमान में ही उड़ रहे हैं, धरती पर इनको जगह नहीं मिल रही। वहाँ जाके लोग वापस आते हैं, भगवान से थोड़े ही दूर रहते हैं भाई, वहीं से ऊपर ही चले जाओ ना, फिर खर्चा इतना कर ही दिया है इसकी टिकट लेके। वहाँ पर नीचे खड़े खड़े भाई साहब देख रहे हैं कि वहाँ जाने के बाद आगे की कितने किलोमीटर की दूरी होगी पता नहीं। और ऊपर से डरने के बाद यहाँ आके खाना पड़ेगा, पहले खा के मत जाना वरना ऊपर जाते पता नहीं उल्टियाँ होगी दस्तें होगी पता नहीं।
तो ये है डॉलर झूला। तो इस झूले में झूलने के लिए टिकट तो नॉर्मल अपने इंडियन रुपीज़ में ही लेनी पड़ती है, डॉलर में नहीं है। ना ही इस पर झूलने के बाद आपको डॉलर मिलने वाली है। बस ऊपर जाके आपको ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना है, क्योंकि आपको बड़ा बुरी तरह वाला डर लगने वाला, फटने <laughs> वाली है। और मतलब पैसे दे के यहाँ पर आप अपनी ऐसी तैसी करवा के गला फाड़ो।
ये सब खर्चे करके खुद को दुख पहुंचाने के चौंचले हैं, जो भी आप देखोगे सारे के सारे। तो देखो सब कुछ, और बच्चे तो सबसे ज़्यादा खर्चा करवाते हैं, इसलिए मैं अभी तक अपने बच्चों को लाई नहीं। यहाँ देखो कुछ लोग बैठे आराम कर रहे हैं, वहाँ पर कुछ लोग बैठे बारह बजे का वेट कर रहे हैं। बारह बजेगी ना तब भी हम उसके ऊपर चढ़ेंगे, लेकिन चढ़ेंगे ज़रूर। ये डॉलर झूले वाले के अंदर चल के देखते हैं कैसी भूल भुलैया है अंदर भाई। बाहर ऐसे स्टार लगे हैं गेट पे, अंदर से देखो भाई, अगर किसी झूले से गिर गए ना तो ज़मीन पे तो पक्का नहीं आएंगे, कहीं ना कहीं बीच में अटक ही जाएंगे और टांग टांग हाथ पैर कोई हड्डी वड्डी टूट सकती है, लेकिन पूरी तरह ज़िंदगी ख़त्म नहीं होगी, ये तो पक्का है। मतलब लाइफ को झंड करने का पूरा का पूरा अंजाम, क्या कहते हैं, इंतजाम कर रखा है। ये ड्रैगन वाली नाव दिख रही है यहाँ पर, ये अपने आप ही हिल रही है, पता नहीं इसको क्या भूकंप भूकंप आया पता नहीं। ये बच्चे अभी भी जिद कर रहे हैं कि हमें झूला में झूलना।
वहाँ है पिंक, येलो, ग्रीन, ब्लू सब तरह की ट्रेन, लेकिन ये भी बंद है। अंदर बैठ के फ़ोटो खिंचवा सकते हैं। मैं तो वो भी नहीं खिंचवा सकती क्योंकि एक बार मेरे को उतार दिया, मैं पूछ के चढ़ी फिर भी मेरे को उतार दिया। अभी मेरी हिम्मत नहीं हो रही, मैं पूछने के बाद भी मेरी हिम्मत नहीं हो रही, तो भाई मैं इसमें नहीं चढ़ने वाली हूँ। और लगभग सबकी टिकट पचास रुपये है, टिकट काउंटर पे लिखा हुआ है, बाकी तो पता नहीं। ए मेरे तो आवे आए तो फ्री वालों ही झूलो झूल लियो, अच्छी बात है। टाबर सुबह सुबह आन फ्री वाला जगह झूला बे झूले, लेकिन नीचे भी उतार दी, कोई भरोसा नहीं। ये है बेप्रीत के लोग। मैं पूछ के चढ़ी तो भी फिर बोला अरे अरे नहीं चढ़ना नहीं चढ़ना नहीं चढ़ना। अब इस भूल भुलैया का गेट कहाँ है मैं भूल गई, खो नहीं जाऊँ कहीं बीच में। कहते हैं कि एक औरत वहाँ जाके इस झूले के अंदर डर गई थी और उसको पता नहीं क्या आने लग गया, आ गया, ऐसा कुछ हो गया। अब मैं पूरी पोल नहीं खोलूँगी। चढ़ी थी हम और बच्चे और मेरी भाभी, वो एक दूसरे में चढ़े थे, वो तो इससे भी ज़्यादा खतरनाक था। ज़मीन आसमान और पाताल आज सब कुछ दिखा दिया था। ये वाले बच्चे फ्री में इंजॉय ले रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। अब जैसे ही देखेंगे भाग के आएंगे, अरे नीचे उतरो नीचे उतरो, क्योंकि एक जना वहाँ बैठा ध्यान रख रहा है, आपको पता वहाँ वो वाला है ना, उसके ऊपर एक जना बैठा और देख रहा है कि कोई किसी को टच ना करे, किसी के ऊपर ना चढ़ जाए, कोई फोटो ना खिंचा ले। बारह बजे तक ये कुछ नहीं करने देंगे। एक वहाँ बैठा उसके ऊपर, वो ज़मीन से लगभग सौ फीट ऊपर होगा या इससे भी ज़्यादा होगा, इतना ऊपर है।
इन बच्चों को नहीं पता था कॉटन कैंडी के बारे में कि ये खाने की चीज़ है। जब इनको पता चला तो फिर बोले हमें खानी है। मैंने कहा ऐसा करो एक ले लो, तीस रुपये की है, काफ़ी बड़ी है, दोनों ही बांट के ले लेना। लेकिन नहीं, बच्चों ने जिद की कि हम तो दोनों एक एक ही लेंगे। और जैसे इन्होंने लेके चखी, बिल्कुल इनको अच्छी नहीं लगी और डस्टबिन में फेंक दी। ऐसे मेरे बच्चे फेंक देते हैं तो मैं कभी कुछ नहीं खरीदती। फिर हम यहाँ पर आ गए हैं और सुबह सुबह अगर दस बजे से पहले आप यहाँ आते हो, ग्यारह बजे से पहले, तो इत्मीनान से शॉपिंग कर सकते हो, बहुत ही अच्छे से देख के। और दुकान वाला भी काफ़ी भाव देता है। और दूसरी बात ये कि शाम के टाइम तो हो सकता है रेट में भी फ़र्क हो जाए। और दूसरी बात एक और ये भी है कि शाम के टाइम तो सामान ख़रीद पाओ वो ही काफ़ी है, बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है। और यहाँ पर ये क्लच, हैंडबैग और पर्स बहुत ही प्यारे प्यारे और इतनी ज़्यादा वैरायटी और क्वालिटी भी अच्छी है। वैसे तो यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा, और वैरायटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। एक बात और बता दूं कि यहाँ पर जितनी भी चीज़ें हैं ना, उनकी प्राइस वही है जो नेशनल हैंडलूम में होती है। बस फ़र्क इतना होता है कि वहाँ पर एकदम झक्कास नहीं दिखती है और यहाँ पर कोई कोई चीज़ें जो है ज़्यादा खोलने के कारण थोड़ी पुरानी सी दिखती है। और ये घड़ियाँ डेढ़ सौ, ढाई सौ, दो सौ इस तरह की प्राइस है और सारी फैंसी है, बच्चों की है, लेडीज़ की है और जेंट्स की है, सब तरह की घड़ियाँ मुझे पसंद तो काफ़ी आई, लेकिन मैं घड़ियाँ नहीं लेती इस तरह की, मुझे पता है जल्दी ख़राब हो जाती है। और इसके बाद मैं चूड़ियों वाले इस पोर्शन पे आई हूँ, तो एक मेरे हाथ में जो रेड दिख रही है आपको वो, और एक रेड और ग्रीन दिख रही है, दोनों में से मैं इतनी ज़्यादा कंफ्यूज थी कि कौन सी लूँ। ये चूड़ियाँ अच्छी मिल रही है भाई, सस्ती मिल रही है। मैंने ली थी चार सौ सत्तर की टोटल। तो कितनी ली थी आपने पीछे एक वीडियो में देखी होगी, काफ़ी सारी आ गई थी। और ये।
एक तो ये कर दो और ये वाले कर दो, ये वाले कर दो। सेम नाप है सबके।
तो बच्चों ध्यान से सुन लेना कि अगर यहाँ पर मेले में आप कुछ भी कोई भी राइड को यूज़ करते हो, मतलब एंजॉय करते हो, तो आपके लिए नुकसान ही नुकसान है, क्योंकि एक तो हर राइड के पचास रुपये प्राइस है। दूसरी बात यह है कि कौन सा कब ख़राब हो जाए, भाई किस में क्या हो जाए। मुझे तो मेरे बच्चों के लिए बहुत डर लगा था, इसलिए मैंने सिर्फ एक राइड के लिए टिकट ली थी और वो भी फिर मेरे बच्चों ने बोला कि मैम तो अब एक भी यूज़ नहीं करेंगे। और जिसकी यूज़ करी थी ना, मतलब होता क्या है यहाँ पर नॉर्मल जो रूल के हिसाब से टाइम होता है दस मिनट का होता है हर टिकट का, कि आप दस मिनट जाके एंजॉय करो, लेकिन जैसे जैसे भीड़ बढ़ती है ये टाइम कम करते जाते हैं, जैसे कि पाँच मिनट कर दिया और यहाँ तक कि दो मिनट भी कर देते हैं। और हमारे बच्चों ने एक टिकट ली थी पचास रुपये की, पचास पचास की दो टिकट ली, और सच बताऊँ एक मिनट और बारह सेकंड में निकल के बाहर आ गए थे। मतलब अंदर कुछ देखने को टाइम ही नहीं मिला और जो करना था वो करने को टाइम ही नहीं मिला। और तो ऐसे ही होता है, सारी की सारी राइड में जैसे भीड़ बढ़ती है तो ऐसा ही हो जाता है। तो फाल मेरे बच्चों ने तो बाहर आके कह दिया अब हम कोई भी राइड के एक भी टिकट नहीं लेने वाले हैं, दूसरी चीज़ें दिला दो हमको। तो मतलब इतने समझदार मेरे बच्चे, तारीफ़ करो, आप भी थोड़ी सी तारीफ़ कर दो। अब स्कूल जा रहे हैं तो बाय, लेकिन आपको नहीं जाना है क्योंकि अभी तो मेरा birthday भी सेलिब्रेट करना है। अभी मैं बस ये काली कलूटी मीने के मोर सी रोटियां बना देती हूँ, उसके बाद birthday पे आते हैं सीधा। अभी मैं जाऊँगी अपनी जॉब पे, वापस आते वक्त बच्चों के लिए केक लेकर आऊँगी। तो वापस आते वक्त मैं चली गई हूँ जनता कैफ़े, ये जो स्वीट होम जो बस स्टैंड सरकारी बस स्टैंड के पास है ना, वहाँ पर। तो इनके पास केक की इतनी वैरायटी थी, तो मैं एक छोटी सी साइज़ का ही लाई थी, मैं और बच्चे ही थे, मैंने ऐसा सोचा था, लेकिन बाद में फिर कुछ मेहमान आ ही गए थे जिनको पता था, उनको मैंने नहीं बुलाया तो भी आ गए।
हाँ एक जैसे ही है। ये दे दो, ये वाला
मतलब ये होते हैं अपने, तो मत, अपने मतलब जो अपना सोचते हैं और बिन बुलाए भी आ जाते हैं, वरना तो घर के लोग भी कहते हैं कि हमें बुलाया नहीं तो फिर नहीं आते।
ब्लैक एंड वाइट है ना, ये वाला।
तो ये सामान इतना सारा मैं लेकर अभी आई हूँ और tejas यहाँ पर बैठा क्या कर रहा है, अभी तक यूनिफॉर्म भी चेंज नहीं किए, तो आते ही मैंने थोड़ा डांटा, यूनिफॉर्म चेंज कराई है। और ये केक हम काटेंगे, ये वापस आएंगे ट्यूशन से तब शाम को।
दोस्तों मेरा दुख रहा माथा और ये बच्चा मेरे से लड़ाई कर रहा है। मैं अभी पहुंची हूँ, वो देखो कहाँ गया। एक काम दस बार बोलती हूँ तब करता है, इसलिए मैंने भी ठान लिया मैं भी हर काम दस बार बोलेगा तब तक करूंगी नहीं।
तो मैंने भी खा लिया। आप इतनी देर से मैं कह रहा हूँ, मैं तो कपड़े चेंज किया, आपने कहा कपड़े
यूनिफॉर्म कब खोलते हैं? स्कूल से आते तब खोलते हैं या फिर जब
अब आप
तो उल्टा मत भिड़ा कर मेरे से, बाकी कोई नहीं। बता दे कि मैं सही भिड़ रहा हूँ तो ओके, मैं मान लेती हूँ। तो अब है ना स्कूल से अभी आई हूँ तो मैं होंगी एकदम तैयार, टिप टॉप। birthday है ना मेरा, तो बुलाने वाली तो मैं किसी से किसी को हूँ नहीं, और कोई ज़बरदस्ती आ जाएंगे तो अलग बात है। और तो मैं तैयार होकर फिर मिलती हूँ, तब तक tejas कह रहा है मेरे को कुछ खिलाओ, तो मैं नमकीन खिला रही हूँ और केक तो बाद में खाएंगे। चलो भाई ये तो खोलनी पड़ेगी,
ओके मत बैठ सही बैठ। पहले आपको बता दूं मैं कौन सी ड्रेस पहनने वाली हूँ। ये ब्लाउज़ आपको याद होगा ना, मैंने बनाया था। ये इसका आगे का पार्ट है और पीछे से इसकी मैंने डिज़ाइन कुछ ऐसी बनाई थी, लेकिन मैं हूँ पतली सी और कंधे से और शोल्डर से मेरी हड्डियाँ जो है निकल रखी है, तो भाई बिना स्लीव का मेरे से मुझे जचता नहीं है, मैं अच्छी नहीं दिखती। तो फिर ये इसका कपड़ा मैंने रख ही रखा था, तो इससे अभी आज स्लीव बना देती हूँ और फिर बताती हूँ इसके साथ की साड़ी आपको। ये देखिए साड़ी, तो ये साड़ी मैं पहनने वाली हूँ, इसको यहाँ रख देती हूँ और ब्लाउज़ तैयार कर देती हूँ। टाइम हुआ है पौने छः, काम बहुत सारे हैं, करते हैं फटाफट। तो दोस्तों देखो, इस ब्लाउज़ की मैंने सिलाई कंप्लीट कर दी है और यहाँ से कुछ ऐसा है। ये साड़ी भी मैंने पहन ली है। एक बार मैंने ऐसे कंधे पे सलवट डाली, बाकी इस ऑर्गेन्जा में सलवटें बिल्कुल जो है अच्छी नहीं लगती। और divya भी तैयार हो रही है, अभी साड़ी पहनी है, थोड़ा तैयार भी हो लेते हैं। ओके, इसको खोलते हैं।
तो बच्चे भी ट्यूशन से वापस आ गए और दो चार मेहमान भी आ गए थे। उसके बाद हम काट रहे हैं केक और मेहमानों के बीच फिर हमारा केक थोड़ा कम पड़ गया, मतलब कि जितना भर भर के खाना चाहिए था ना उतना नहीं था, बाकी कम कुछ नहीं पड़ा था। तो अब मैं हो गई हूँ तैयार और चलिए काटते हैं फिर केक। सर्दी अब पूरी तरह छूमंतर हो चुकी है और यहाँ पर हमने नीचे ही बच्चों की स्टडी टेबल पे केक रख दिया है। बस ये है ना केक वेक और ये तैयार होना, ये सिर्फ बच्चों की जिद पे, बाकी मुझे तो ये नहीं शौक़ भी नहीं है कि भाई birthday वर्डे मनाऊं, लेकिन जब बच्चों ने खर्चा करके केक तो मंगवाना ही है, तो फिर भाई सिंपल क्यों काटना। तो मैंने तो अपनी साड़ी पहनी है नहीं और divya ने भी ड्रेस पहनी है। tejas को बोला तुझा ग्रीन वाली ड्रेस पहन के आ जा, तो ये शर्ट जो है ढाई साल दो एक साल पहले पुराना <laughs> वो पहन के आ गया, जिसकी स्लीव भी छोटी पड़ती है और जो काफ़ी पुराना हो चुका है। फिर दोबारा मैंने इसको नहीं डांटा और अब divya जा रही है पास में <laughs> बच्चा और उसके मम्मी वगैरह कोई पड़ोस में उनको बुलाने, और सामने हमारे और भी पलंग पे मेहमान बैठे हैं, हम उनका वेट कर रहे हैं। और ये जो फ़ोन जिससे हम रिकॉर्ड कर रहे हैं ना, ये वाला डिस्चार्ज था, हमें पता भी नहीं था, और ये <laughs> यहाँ कब बंद हुआ वो भी हमें पता नहीं चला। और ये बंद होते ही हमारा व्लॉग भी बंद हो जाएगा। हुआ क्या था, हम केक वगैरह काट के रहे ही थे, मतलब बैठे ही थे, गिफ्ट वगैरह भी होना ही था, तब तक किसी का कॉल आ गया किसी काम से। नौ बजे ही मुझे कहीं रात को जाना पड़ा। फिर मैं वापस आई थी साढ़े दस बजे, ग्यारह बजे, ग्यारह बजे वापस आई थी। फिर बच्चों ने मुझे गिफ्ट विफ्ट बाद में दिए, जो भी गिफ्ट आए वो बाद में आए, तो वो वाला वीडियो तो नेक्स्ट आएगा। और ये मुझे बोल दीजिए हैप्पी birthday टू यू, और फिर तालियां बजा दीजिए। मैंने खुद कहा भाई तालियां बजा के विश करो, ऐसे कैसे केक खा लोगे। तो फिर किया भाई, मैं ज़बरदस्ती करवा देती हूँ। और केक काट लिया हमने, और तेजू देखो एक उंगली से लेकर चट कर रहा है। और ये तो मैंने बीच में से थोड़ी क्लिप बाद में काट दी है, तो दो तीन बार तो ये चक्कू से भी खा गया, चाकू इसने जूठा कर दिया था इसलिए मैंने छुपा दिया। फिर बाद में चाकू को पोछ पोछा के साफ़ किया, क्योंकि दूसरों को भी तो देना था ना केक। और फिर क्या हुआ था, मैं सांस क्यों फूल रही हूँ सुबह सुबह।
बच्चों ने मुझे गिफ्ट दिए, किस तरह गिफ्ट दिए वो आपको बता दूँ। इनके जो पॉकेट मनी है ना, वो पॉकेट मनी से पैसे निकाल के इन्होंने मुझे दे दिए और एक जने ने तो मेले से गिफ्ट लिया तो मुझे पता नहीं चलने दिया, और एक जने ने मेरे अंदर रखी हुई कोई चीज़ लेके उसको गिफ्ट के रूप में पैक कर दी और मुझे अपने पॉकेट मनी से पैसे दे दिए, बोले ये आपके गिफ्ट के पैसे। तो वो कौन सी चीज़ें पैकेट पैक की है वो भी आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। और मैंने फिर बच्चों को रिटर्न गिफ्ट भी दिए हैं जो कि मैंने प्री प्लानिंग कर रखी थी, मैंने पहले ही पैक करके रखे थे। और divya ने मेरे गाल गंदे कर दिए, मैं वही चाट रही हूँ। <laughs> मैं ये सोच रही हूँ भाई केक ख़राब ना होगा, गालों पे लगाने से क्या होगा। और अब मेरे से खड़ा नहीं हुआ जा रहा, ये साड़ी काफ़ी है ना वो ऑर्गेंजा वाली, थोड़ी थोड़ी कड़क सी है तो बिखर सी जाती है। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे आप हैप्पी birthday टू यू बोल दीजिएगा। और हाँ, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो हैप्पी my birthday, bye bye.